आज 31 December 2023 है और कल से लिए आपके लिए नया साल शुरू हो रहा है, यानी कि आपके लिए 2024 का नया साल कल से शुरू हो रहा है और IGNOU में कल से यानी कि 2024 साल शुरू होते ही कुछ इस तरीके के बदलाव होंगे जो कि आपके कोर्स पर, आपकी स्टडी पर और आपके डिग्री सर्टिफिकेट पर काफ़ी ज़्यादा इफ़ेक्ट करेंगे। किस तरीके से आपका अभी तक कोर्स होता था और अब किस तरीके से 2024 से आपका कोर्स होगा, उसमें कुछ बदलाव IGNOU की तरफ से किए गए। आज हम उनके बारे में ही बात करेंगे कि 2024 से ऐसे कौन से छह बड़े बदलाव हैं जो कि आपको IGNOU के अंदर अब से अगले साल से देखने को मिलेंगे। काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है, आपको ये वीडियो ज़रूर पूरी देखनी चाहिए। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिए। तो अब सीधा वीडियो की शुरुआत करते हैं। इन सब के नोटिस IGNOU की तरफ से अलग-अलग टाइम पर जारी किए गए, जिनमें आप नोटिस की जब आए थे तब भी मैंने इनके बारे में जानकारी दी थी। सबसे पहले अब अंडर ग्रेजुएशन का मतलब होता है बीए, बीकॉम, बीएससी, तो उसमें भी बदलाव किया जा रहा है। अब अंडर ग्रेजुएशन चार साल की भी होगी। जैसा कि मैंने आपको कुछ महीने पहले आपको इसके बारे में जानकारी दी थी कि जनवरी 2024 का जो सेशन है उसे इस तरीके से हो सकता है कि तीन साल का जब आपका बीए, बीकॉम, बीएससी होगा तो उसको जनरल डिग्री माना जाएगा और चार साल का बीए, बीकॉम, बीएससी जो होगा उसको ऑनर्स की डिग्री माना जाएगा। तो अब चार साल का अंडर ग्रेजुएशन कोर्स भी IGNOU के अंदर करवाया जाएगा बीए, बीकॉम, बीएससी का। उसके बाद अगर हम बात करें तो जनवरी 2024 से आपकी कोर्सेज की फीस भी इंक्रीज कर दी गई है। इसके ऊपर नोटिस आपके लिए नवंबर के महीने में आया था। जब आया था तो उसके बारे में मैंने आपको जानकारी दी थी। अगर आप उस नोटिस को देखना चाहते हैं तो मेरे टेलीग्राम चैनल पर आपको वो मिल जाएगा। मेरे टेलीग्राम चैनल का नाम chauhan videos वाईटी है, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। जनवरी 2024 से आपके कोर्सेज जो है उनकी फीस भी इंक्रीज हो रही है। उसके बाद डबल डिग्री को भी मंजूरी दे दी गई है। अभी तक IGNOU के अंदर ऐसा था कि आप एक डिग्री का कोर्स कर रहे हैं तो साथ में छः महीने का सर्टिफिकेट कोर्स भी कर लीजिए, लेकिन अब डबल डिग्री को भी मंजूरी दे दी गई है, यानी कि एक डिग्री आप अगर IGNOU से कर रहे हैं तो दूसरी डिग्री आप किसी रेगुलर कॉलेज से कर सकते हैं। यानी कि डबल डिग्री जो अब तक देश के अंदर यानी कि भारत के अंदर मान्यता जिसको नहीं मिली थी, लेकिन यूजीसी की तरफ से अब डबल डिग्री को भी मान्यता दे दी गई है कि आप एक रेगुलर कॉलेज से अपनी यूनिवर्सिटी से डिग्री कर लीजिए और एक ओपन यूनिवर्सिटी से अपनी डिग्री कर लीजिए। एक IGNOU से आप डिग्री करना चाहते हो तो वहां से कर लीजिए और उसके साथ साथ आप एक किसी रेगुलर कॉलेज से जाकर भी अपनी एक डिग्री कंप्लीट कर सकते हैं। उसके बाद अगर हम आगे बात करें तो मार्च 2024 में आपका थर्टी सेवन्थ CONVOCATION होगा। थर्टी सेवन्थ CONVOCATION में दिसंबर 2022 और जून 2023 के जो स्टूडेंट है उनको उनकी डिग्री जो है वो डिग्री सर्टिफिकेट डिप्लोमा बांटा जाएगा। उसके बाद अब आपको प्रैक्टिकल एग्जाम की फ़ीस भी देनी होगी। कुछ कोर्सेज ऐसे थे जिनमें पहले से ही प्रैक्टिकल एग्जाम की फ़ीस ली जा रही थी, लेकिन इस बार से अब इस तरीके से तय किया गया है अब कि अब आपके जो बीएससी के जो प्रैक्टिकल्स है और सभी तरीके के जो प्रैक्टिकल्स है उनको अगर आपको देना है तो आपको जो फीस है उसको सबमिट करना होगा अपना एग्जामिनेशन फॉर्म भरते टाइम पर। उसके बाद अगर हम बात करें तो जनवरी 2024 का री रजिस्ट्रेशन, यानी कि ऐसे स्टूडेंट जिन्होंने फर्स्ट ईयर में अपना एडमिशन ले लिया था, अब उनका सेकंड ईयर या थर्ड ईयर का री रजिस्ट्रेशन करवाना है ऐसे स्टूडेंट। और अगर आप नया एडमिशन लेना चाहते हैं, चाहे बैचलर डिग्री हो, मास्टर डिग्री हो, डिप्लोमा हो या फिर सर्टिफिकेट हो, तो इनके लिए एडमिशन्स ओपन हो चुके हैं। जनवरी 2024 के एडमिशन भी शुरू हो चुके हैं और जनवरी 2024 सेशन के री रजिस्ट्रेशन भी शुरू हो चुके हैं। अगर आप लेना चाहते हैं एडमिशन तो आप ज़रूर ले सकते हैं। इकतीस जनवरी 2024 लास्ट डेट है। तो ये कुछ बड़े बदलाव है जो कि किए गए, जिनमें सबसे बड़े बदलाव की अगर हम बात करें तो अब चार साल का आपका अंडर ग्रेजुएशन का कोर्स होने वाला है, प्रैक्टिकल एग्जाम की फ़ीस लिए जाने वाली है। उसके बाद आपका जो कोर्सेज है उनकी फ़ीस इंक्रीज कर दी गई है और आपके लिए अब डबल डिग्री का भी ऑप्शन है और मल्टीपल एंट्री मल्टीपल एग्जिट के बारे में भी मैंने आपको कई बार समझाया हुआ है कि अब आप इस तरीके से भी कर सकते हैं कि आपको अकेडमिक बैंक ऑफ क्रेडिट में आपके क्रेडिट जो है वो जुड़ते जाएंगे। आप फर्स्ट ईयर अगर IGNOU से करना चाहते हैं कर दीजिए, आपको फर्स्ट ईयर के क्रेडिट्स मिल जाएंगे और सेकंड ईयर आप किसी और दूसरी यूनिवर्सिटी से भी कर सकते हैं। तो अलग-अलग चेंजेस आपके 2024 साल में होने वाले हैं। इसके अलावा भी अगर आपको कोई और जानकारी चाहिए तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर करें। तो आज की वीडियो में इतना ही।